Hello guys, this is Shivam and you watching genius Guru. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा फाइव ऐसे मोस्ट इम्पोर्टेंट टिप्स जो अगर आप एक स्टूडेंट हैं और सोच रहे हैं कुछ बेहतर करने की, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए रामबाण होने वाली है। तो प्लीज़ यार इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो थोड़ी लेंथ ज़्यादा लंबी हो जाएगी, आई I mean mean, एक आवर्स प्लस हो जाएगी। But guys I am definitely sure कि आज की अगर आपने ये वाली वीडियो पूरी देख ली तो आप कुछ ना कुछ स्टार्ट कर दोगे। तो दोस्तों वैसे तो हम मूवीज़ और सीरियल्स और बहुत सारे ऐसे में एक घंटा टाइम वेस्ट कर ही देते हैं, एक घंटा नहीं, लोग तीन तीन चार चार घंटे ऐसे ही वेस्ट कर देते हैं। और अगर उन्हीं में से गाइस ओनली एक घंटा निकाल के इस वीडियो को आपने देख लिया तो I am sure कि आप कुछ ना कुछ कर लोगे। तो प्लीज़ यार वीडियो को इसको ज़रूर देखिएगा, अगर आप 20 या 21 के हो या उससे कम के हो। दोस्तों उससे कोई मैटर नहीं करता कि आप कितनी ईयर्स के हो, मैटर ये करता है कि आप कुछ कर रहे हो अच्छा या नहीं, ठीक है ना गाइस। और अगर नहीं कर रहे हो तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ, जैसे कि मैंने बताया, तीन टिप्स, प्रो टिप्स शेयर करूंगा। अगर आप beginners हैं, फ्रेशर्स हैं, स्टूडेंट हैं, आपके पास कोई प्लेटफॉर्म नहीं है और आप सोच रहे हैं कि मैं भी काश ऑनलाइन अर्निंग कर पाता। जी हाँ दोस्तों, ये थॉट अगर आपके माइंड में आ गया कि आप भी ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं। और गाइस काफ़ी लोग ऐसे हैं जिनके अंदर कुछ आ, कुछ स्किल्स तो है बट वो उस स्किल्स को पहचान नहीं पाते हैं और सही से सही दिशा में जाके और अर्निंग नहीं कर रहे हैं। तो गाइज़ मैं आपसे बस एक बात यही कहना चाहूँगा पहले तो स्टार्टिंग में कि देखो जब से लॉकडाउन लगा था तब से आप, जैसे कि आपको भी बहुत अच्छे से पता है और आप देख पा रहे हैं कि जो हमारा जितना भी वर्क है वो सब डिजिटल आ गया है, सब लोग डिजिटल आ गए हैं, सब लोग मोबाइल पे टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। तो बहुत सारी ऐसी निशेस हैं जिन पे अगर आप आज से वर्क करना स्टार्ट कर दोगे। और गाइस एक चीज़ और कंफर्म कर दूं कि ये जितनी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से जितनी भी अर्निंग की जाती है वो सारी पैसिव इनकम होती है। पैसिव इनकम मीन्स अगर आपने स्टार्टिंग के स्टार्टिंग के गाइस मैक्सिमम मैक्सिमम अच्छे से पाँच छः महीने दे दिए, पाँच छः मंथ आपने इंटरनेट के किसी भी प्लेटफॉर्म पे बहुत अच्छे से जिन पे जिनमें आपकी स्किल्स अच्छी है और उसमें अगर आपने पाँच छः घंटे दे दिए तो guys I am definitely sure कि आपकी एक पैसिव इनकम जनरेट होने लगेगी। और पैसिव इनकम वो इनकम होती है जो आप रात को सो रहे हो और आपका पैसा बनना है, आपके अकाउंट में आ रहा है, ये पैसिव इनकम होती है। तो गाइस मेरा कहना बस यही है, अगर आप अभी तक इन सभी बातों से अवेयर नहीं हो तो प्लीज़ यार आज से ही स्टार्ट करना। अब वीडियो शुरू करते हैं और थोड़ा थोड़ा जान लेते हैं उन प्लेटफॉर्म्स के बारे में। और ये वीडियो स्पेशली जैसा कि मैंने अभी अभी बोला था कि beginners और बिल्कुल fresher लोगों के लिए है। जैसे आप अगर आप नाइन टेंथ ट्वेल्थ एलेवेंथ जो भी अभी स्टडी कर रहे हैं, उसके अलावा भी आप ओनली एक दो घंटे निकाल के इस वीडियो को देख के और अपना वर्क स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों बेसिकली सभी के पास लैपटॉप्स या मोबाइल फ़ोन सभी के पास है और दोस्तों लैपटॉप्स भी सभी के पास है। हालांकि मैं ये नहीं कहूँगा कि किसी के पास लैपटॉप नहीं होगा। और अगर हम 10 12 20 हज़ार का मोबाइल चला सकते हैं, उस पर 400 500 का मंथली रिचार्ज करवा सकते हैं, तो तो गाइस हम एक लैपटॉप भी बढ़िया सा कैरी कर सकते हैं। वो भी इस वजह से आप अपने फ्यूचर को देखें, आप अगर कुछ करना चाहते हैं तो ये थोड़ी थोड़ी रिस्की, थोड़े थोड़े रिस्क, थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम्स और बहुत बार डिमोटिवेट भी होंगे, बहुत जगह पे होंगे गाइस, बट ये सब मैनेज करके चलना पड़ेगा क्योंकि पैसिव इनकम बनाना हर किसी के बस की बात नहीं है। इसमें स्टार्टिंग में आपको मिलता कुछ नहीं है, बस आपको हार्डवर्क करते जाना है, करते जाना है और तब तक करना है, तब तक करना है जब तक एक इंटरनेट से अगर आपके मान लो पाँच सौ रुपये भी जनरेट हो गए, पाँच सौ रुपये भी जनरेट हो गए गाइस, तो आप फिर आपको नहीं थकना, मतलब आप अब लाखों के करीब हो, आप बस उसी डायरेक्शन में बढ़ते जाओ। ठीक है गाइस, ये क्लियर हुआ। अब मैं आपको बता दूं कि मैंने इसी बेसिस पे एक पिछली वीडियो बनाई थी दोस्तों, इसी बेसिस पे थी वो पिछली वीडियो, और वो वीडियो मैं आपको दिखा दूं कि वो ये थी कुछ इसी पे मैंने बनाई थी, इसी बेसिस पे। और यहाँ पे ये जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये एक मिनट गाइस, मैं इस पर थोड़ा क्लिक कर लेता हूँ। और ये देखिए guys, how to make money online student job job work from home. तो दोस्तों ये वीडियो मैंने जो बनाई थी इस पर आप लोगों ने काफ़ी अच्छा प्यार दिया था, बट गाइस किसी टेक्निकल इश्यू के वजह से मुझे नहीं पता इस वीडियो में क्या हुआ। स्टार्टिंग में ये चली बट ये ब्लैंक हो गया, एकदम ब्लैंक हो गया। और जैसा कि आप यहाँ पे अभी देख पा रहे हैं कि इसमें व्यूज़ काफ़ी अच्छे थे और लेंथ के हिसाब से लोग आजकल इतने बिजी हो गए हैं कि वन प्लस आवर्स की वीडियोस तो नहीं देखते। तो गाइज़ एक बात आप बताओ, अगर आप एक यूट्यूबर हो तो आप एक बात ज़रूर जानते होंगे कि एक पाँच मिनट की वीडियो या दस मिनट की वीडियो बनाने में कितना सारा टाइम लगता है, ठीक है ना गाइज़। स्क्रिप्ट एडिटिंग ये वो और वीडियो को बार बार देखना, उसमें मिस्टेक्स है वो छांटना और बहुत सारा गाइज़ बहुत टाइम लग जाता है। तो दोस्तों ये जो ये वाली वीडियो मैंने बनाई थी इसकी लेंथ आप देख सकते हैं वन थ्री छप्पन।
एक घंटा तीन मिनट छप्पन सेकंड। तो गाइज़ एक एक आवर्स प्लस थी ये वीडियो, इसमें काफ़ी टाइम लग गया था। टाइम नहीं गाइस, इसमें समथिंग दो दिन लग गए थे क्योंकि गाइस मैं भी एक fresher हूँ और डेवलप कर रहा हूँ कहीं ना कहीं अपने आप को। तो आ, मैं भी यही चाहता हूँ कि आप भी इस चीज़ को आज ही से स्टार्ट करें। तो दोस्तों हाँ, मैं इसी वीडियो की टॉपिक पे बात कर रहा था कि जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि ये वीडियो काफ़ी लोगों ने प्यार दिया था। तो मैं और इस वीडियो में यही डिस्क्राइब किया हुआ था कि आप घर बैठे ओनली fresher और beginners कैसे पैसे आ, कमा सकते हैं इंटरनेट से, ठीक है ना गाइस। तो ये इसमें मैंने पॉइंट्स भी क्लियर किए थे, प्रूफ भी क्लियर किया था। तो दोस्तों यही सारा मैं आपको एक एडवांस लेवल का जो मैंने इसमें बताया था वो बेसिक था, और इस वीडियो में आपको एडवांस लेवल का कुछ स्किल्स बताऊंगा। और अगर आप बस दो स्किल्स बताऊंगा, दो स्किल्स पे ही आप प्लेटफॉर्म बना के और अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं। जी हाँ, अब मैं आपको अपना प्रूफ दिखा देता हूँ गाइस, क्योंकि अपने यहाँ पे क्या है कि बिना प्रूफ के कोई भी आ, कोई भी नहीं मानता कि हाँ भाई इसने ऐसा किया भी होगा एक्चुअली। तो गाइस मैं लेके चलता हूँ आपको Fiverr के प्लेटफॉर्म पर। जी हाँ गाइस, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये मेरा Fiverr अकाउंट है दोस्तों, और ये नेट इनकम आप देख पा रहे हैं सेवेंटी फाइव डॉलर जो कि मैंने अर्न कर चुके हैं। और गाइस वन फिफ्टी डॉलर मैंने विड्रॉल कर लिया है दोस्तों, एंड अवेलेबल अभी मेरा फोर्टी नाइन डॉलर्स इसमें सेव है, और इतने की अर्निंग मैं कर चुका हूँ दोस्तों, ठीक है ना। तो ये आप किसी भी पेपल अकाउंट, एक पेपल अकाउंट होता है जो इंटरनेशनल करेंसी को हमारी I N R R में कन्वर्ट करके बैंक में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, ठीक है ना गाइस। और Fiverr क्या है दोस्तों, Fiverr के बारे में हम थोड़ा डीपली जान लेते हैं क्योंकि आप लोग fresher हो, ठीक है ना गाइस, आप लोग fresher हो तो Fiverr प्लेटफॉर्म के बारे में नहीं ज़्यादा पता होगा, तो मैं आपको बता के बता दूं Fiverr के बारे में दोस्तों। तो चलिए यहाँ से इसे कट कर देते हैं और Fiverr प्लेटफॉर्म ओपन कर लेते हैं, ठीक है ना गाइस। यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ Fiverr। दोस्तों Fiverr जैसे ही अल्टरनेटिव्स आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, लाइक अपवर्क हो गया एंड अपवर्क हो गया एंड जी हाँ ओके दोस्तों, तो हम Fiverr के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। दोस्तों Fiverr के अल्टरनेटिव अल्टरनेटिव्स जैसे कि मैंने आपको बता दिया था, अपवर्क हो गया, फ्रीलांसर हो गया एंड बहुत सारे हैं दोस्तों। अगर आप अल्टरनेटिव सर्च करेंगे इंटरनेट पे तो बहुत सारे मिल जाएंगे, बट गाइस मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप प्लीज़ Fiverr पे ही काम करें। दोस्तों यहाँ पे क्या होता है कि थोड़ा हम इसके बारे में समझ लेते हैं। Fiverr एक, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिन पे जिन लोगों को जहाँ पे लोगों को डिजिटली वर्क मिलता है। अब डिजिटली वर्क कहाँ से मिलता है? जो बड़ी बड़ी यूएसए कंपनियाँ होती हैं, लाइक बड़ी बड़ी कंपनियाँ होती हैं जिनके पास वर्कर नहीं होते और और वहाँ पे जाना आना बहुत सारे एक्सपेंसिव जो हो जाते हैं वहाँ पे रहना। और आपने देखा होगा कि कंपनी उन्हें सारा पे करती है वहाँ का रहने का वगैरह वगैरह, बहुत सारा हो जाता है ऐसा एक्सपेंसिव। तो गाइस उस सिचुएशन में क्या होता है कि लोग क्या कर सकते हैं कि अगर थोड़ा डिजिटली हैं और वर्क अच्छे से उनमें कोई एक स्किल डेवलप है तो वो उसी के ज़रिए एक प्रोफाइल बना सकते हैं Fiverr पे। और लाइक एक एग्जांपल के तरीके से मान लेते हैं कि अगर मैं आ, मैं नहीं, अगर आप एक वेबसाइट डेवलपर हैं, ओके, आप वेबसाइट डेवलपर हैं और किसी कंपनी को अप्रोच करना है वेबसाइट डेवलपर को, ठीक है, तो वो अपना Fiverr seller account open करेगा, अपना Fiverr अकाउंट ओपन करेगा। और दोस्तों यहाँ पे हम भी अपनी जो गिग बनाते हैं, इसमें एक गिग होती है गाइस गाइस जो वो बनाते हैं और वो भी हम आ, क्या करते हैं कि Fiverr पे अपलोड करते हैं वो गिग, ठीक है। तो वही टाइप का जिसे हमें अप्रोच करना होता है वो वही टाइप का सर्च करता है और हमारी प्रोफाइल जो है उसके सामने ओपन हो जाती है और वो हमारा डेटाबेस पढ़ता है। लाइक अगर उसने सर्च किया कि I will do data entry copy paste, उसने सर्च किया कि data entry and copy paste web research data mining and Excel data entry, ठीक है ना गाइस। तो ये भाई साहब जो हैं इनका नाम है सलाउद्दीन। दोस्तों इन्हें मैं <clears throat> जब से मैंने स्टार्ट किया था तब से दोस्तों मैं इन्हें फॉलो करता हूँ, आई मीन फॉलो नहीं, इनका एक्टिविटीज़ देखता हूँ गाइस, ये किस तरीके से वर्क कर रहे हैं और कब ऑनलाइन आते हैं, क्या क्या कर रहे हैं। गाइस Fiverr पे भी वर्क आसानी से नहीं मिलता, मैं आपको यहाँ पे डीमोटिवेट नहीं कर रहा, बट गाइस जैसे कि मैंने कहा पैसिव इनकम बनाने में बहुत सारा मेहनत करनी पड़ती है। दोस्तों वैसे भी आप पैसे तो आसानी से कहीं से नहीं मिलते, ये बात पता होगी आपको, कहीं पे नहीं मिलते। और और ये तो एक पैसिव इनकम है। आ, सोचो पैसिव इनकम हर हाल में अगर आदमी बनाना चाहे तो उसे बहुत सारा हार्डवर्क करना पड़ता है, ठीक है ना गाइस। तो अपने मुद्दे पे वापस आते हैं। तो ये हैं गाइस कोई सलाउद्दीन, और इन्होंने जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये इसमें आ, स्टार स्टार का मीन्स आप जानते होंगे कि अब स्टार यहाँ पे इस वजह से मिलते हैं कि कोई भी आ, सेलर होता है, आई I mean mean कोई कोई भी सेलर है अगर वो हमें अप्रोच करेगा और कोई भी हमें हायर करेगा तो वो हमारे स्टार देखेगा कि हमें कितना स्टार मिल चुका है। और ये स्टार कब मिलते हैं? जब आप जब आप जो प्रोजेक्ट लेते हैं, आई मीन प्रोजेक्ट लेते हैं किसी से भी, कोई सेल, कोई बंदा है जिसने आपको हायर किया और उन्होंने अपना प्रोजेक्ट दिया आपको, ठीक है ना गाइस, ये क्लियर हुआ। उन्होंने अपना प्रोजेक्ट दिया और आपने उन्हें प्रॉमिस किया कि हम आपका ये प्रोजेक्ट दो दिन में करके दे देंगे, ओके ना गाइस। और वहाँ पे आप अपना टाइम ड्यूरेशन और जितना आप जितने दिन में कर सकते हैं वो फाइनल करके उसे बता दीजिए। और गाइस दिए हुए टाइम पे आप अपना जो आपने वर्क प्रोजेक्ट कंप्लीट किया है वो दिए हुए टाइम पे अगर सेलर को सबमिट कर देते हैं अपने ऑनर को, तो गाइस वहाँ पे होता क्या है कि दोस्तों एक बात यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो रही है, सेलर हम लोग होते हैं, ठीक है ना गाइस, और जो हमें अप्रोच करते हैं वो हायर करने वाले होते हैं, ठीक है गाइस। तो दोस्तों अब यहाँ पे होता क्या है कि वो हमें कमेंट बॉक्स में स्टार देते हैं, ठीक है ना। और अब दूसरा जो हमें अप्रोच करेगा, दूसरा हमें यही स्टार देखेगा। स्टार का मीन्स यही होता है कि आपका वर्क अच्छा है और आपको दूसरा वर्क दिया जा सकता है या आप अच्छा वर्क कर रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ क्लियर हुई। अब दोस्तों यहाँ पे अकाउंट बनाने के लिए मैं आपको बेसिकली इस आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, बेसिकली मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा तरीका बताऊंगा। और अब यहाँ पे थोड़ा Fiverr के बारे में और डीपली जान लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे हमें कुछ अपना सेट करना होता है। सेट फॉर एग्जांपल ये जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये इन्होंने कुछ बेसिक सा सेट कर रखा है, ठीक है ना गाइस। ये देखिए basic and standard premium, okay guys, ये इन्होंने सेट कर रखा है। और इस बारे में थोड़ा अच्छे से जान लेते हैं दोस्तों। ये हो गया बेसिक स्टैंडर्ड प्रीमियम। बेसिक क्या होता है? बेसिक में गाइस क्या होता है कि अगर आ, हमें हमें जिसने अप्रोच किया है उसे अगर वर्क हुआ कि भाई मुझे वर्क लेना है, ओनली वर्क उसका है दो तीन घंटे का, ठीक है ना, तो वो बेसिक वाले इन्होंने अपना पूरा डिस्क्राइब कर रखा है कि ये बेसिक के कितने रुपए लेते हैं और और कितना टाइम लेते हैं उसे डिलीवर करने में। और जो रिवीजन होते हैं गाइस, यहाँ हमें भी अनलिमिटेड रिवीजन्स करने हैं, हम आपको बताएंगे जब आ, वो बनाएंगे प्रोफाइल तब गाइस आपको बताएंगे। और यहाँ पे दो घंटे में ये अपना वर्क फिनिश करके दे देंगे उन्हें, ठीक है ना गाइस। इसका चार्ज उनसे लेंगे ये सात सौ इकसठ रुपये।
अब गाइस दो घंटे के सात सौ इकसठ रुपये, ये चीज़ नोटिस की आपने? दोस्तों एक बार फिर से कहना चाहूँगा कि अगर आप बढ़िया से अच्छे से इसमें लग गए, Fiverr पे ही लग गए दोस्तों, स्किल्स, अब बात आ जाती है कि आप ओके मान के चलो ठीक है हम लग गए Fiverr, हमने अकाउंट बना लिया, अब स्किल्स का क्या करें, वो कहाँ से लाएंगे? तो दोस्तों आपका भाई जिंदाबाद है, स्किल्स आप में मैं कॉपी पेस्ट करूँगा, ठीक है ना दोस्तों। तो Fiverr के बारे में थोड़ा और डीपली जान लेते हैं यार, क्योंकि हम अब इस पे अपना पूरा जो है करियर अगर बनाना चाहें तो बन जाएगा दोस्तों, ऐसी कोई बात नहीं है, वो भी घर से ही काम बैठे हम डिलीवर करना है बस। तो दोस्तों इसके बारे में जानना भी अति महत्वपूर्ण है। तो अब क्या करना है दोस्तों कि इन्होंने अपनी स्टैंडर्ड भी देखी और मैं यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं स्टैंडर्ड का प्राइस इन्होंने अलग कर रखा है बेसिक से, और जब आप प्रीमियम में जाते हैं तो प्रीमियम प्रीमियम में और ज़्यादा इन्होंने अपना डिस्क्राइब कर रखा होगा। स्टैंडर्ड का इतना अमाउंट है गाइस इनका, और और जैसे कि बेसिक में क्या था कि दो दिन ये दे रहे थे डिलीवरी की, और स्टैंडर्ड में इन्होंने थोड़ा अपना वर्क बढ़ा दिया। और यहाँ पे क्या करते हैं, ये ओनली data entry करते हैं, देख देख रहे हैं ना गाइस, ओनली data entry करते हैं, वर्क फॉर छः आवर्स प्लस, ठीक है, छः प्लस आवर्स उन्होंने लगा दिया है। और रिवीजन तो अनलिमिटेड करते हैं। रिवीजन वो है कि सेलर जो हमें वर्क देता है उसके प्रोजेक्ट में कोई कमी ना हो, आई I mean mean, आपने प्रोजेक्ट सक्सेसफुल सक्सेसफुली सबमिट करके दिया है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों प्रीमियम की। तो प्रीमियम में क्या होता है कि प्रीमियम में भी इन्होंने अपना ज़्यादा अमाउंट डिस्क्राइब कर रखा है कि कोई लार्ज प्रोजेक्ट होता है उसे हम कंप्लीट कितने दिन में कर पाएंगे। लाइक लार्ज प्रोजेक्ट लाइक कोई किसी ने बुक दे दी टाइप करने के लिए और उस पर आपने यहाँ पे मेंशन कर रखा है कि इस बुक को हम सात दिनों में टाइप करके दे देंगे आपको, और बीस घंटे हम इस बुक के जो वर्क है बीस घंटे हम इस बुक पे वर्क करेंगे। और दोस्तों तो इन्होंने ये भी अपना डिस्क्राइब अच्छे से कर रखा है, ठीक है ना। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। दोस्तों ये चीज़ क्लियर हुई। अब यहाँ पे जान लेते हैं हमें प्रोफाइल किस तरीके से बनानी है, ठीक है। जो इन्होंने ये प्रोफाइल बना के डाली है इसे हम Fiverr की लैंग्वेज में बोलते हैं गिग। ओके गाइस, इसे हम गिग बोलते हैं। और जैसे कि आप अब ये देख पा रहे हैं कि अबाउट the gig, ये इन्होंने क्या क्या मेंशन कर रखा है।
इन्होंने बोला है कि hi welcome to Salauddin gig page on Fiverr. और दोस्तों नोट में इन्होंने मेंशन कर रखा है please contact me first before placing on order to check the availability and price estimate of your project. यहाँ पे कह रहे हैं कि पहले हमारे प्रोजेक्ट की जितनी भी हमने डिस्क्राइब कर रखा है basic standard and premium amount, उसको पहले जाके चेक कर लें, उसके बाद ही हमें बिड लगाएं। ठीक है गाइस, बिड का मीन्स ये होता है कि बिड का मीन्स आप जानते होंगे, नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं कि बिड ये होती है कि इन्होंने मेंशन कर रखा छिहत्तर सौ पाँच रुपये प्रीमियम का, प्रीमियम में ये साठ डेज़ का डिलीवरी देंगे। अब बिड में क्या होगा कि जो हमें अप्रोच करने वाला होगा वो कहेगा कि नहीं भाई हमारा वर्क थोड़ा कम है तो इससे कम लगा लो कि ठीक है। तो इन्होंने ऑलरेडी मेंशन कर रखा है कि हम इतने रुपए से एक रुपया कम नहीं लेंगे, तो इसलिए ये कह रहे हैं कि सबसे पहले हमारी जो हमने प्लेस की हुई है प्राइस वो देख लीजिए, उसके बाद ही हमसे प्रोजेक्ट के बारे में बात कीजिए। ठीक है गाइस, अब यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है डिस्क्रिप्शन में कि ये क्या-क्या सर्विस प्रोवाइड कराते हैं। ओके, एक बार ये भी देख लेते हैं। Do you need a reliable and reliable and professional virtual assistant for data entry, web research, list building, project, copy paste. Guys ये काफ़ी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैं और ये बढ़िया से वर्क कर रहे हैं काफ़ी सालों से, तो इन्हें अच्छा एक्सपीरियंस है। तो बस ये इनका तो एक एग्जांपल देख लेके गाइस मैं आपको बता रहा था, बट हमें क्या है ना fresher से स्टार्ट करना है। अब हम इनकी हम इनकी एक्सपर्टाइज देख लेते हैं कि इनमें क्या-क्या सर्विस हैं और ये क्या-क्या प्रोवाइड कराते हैं और इनमें से हमें क्या-क्या चाहिए। ओके गाइस, तो इनका पहले तो इतना सर्विस ये प्रोवाइड कराते हैं। अब दोस्तों हम अपना वाला ले लेते हैं कि हमें क्या-क्या चाहिए। दोस्तों आप ऑफलाइन ऑनलाइन data entry कर लेंगे आराम से, ये पता है, ठीक है। वेब रिसर्च छोड़ दो अगर ज़्यादा वो लगे, ठीक है। और, और देख लेते हैं ईमेल मार्केटिंग लिस्ट। दोस्तों ये भी कुछ नहीं है, बस ईमेल कलेक्शन करने होते हैं, उस पर एक मेल रेडी करना होता है बढ़िया से, मेल डिस्क्राइब करके मेंशन करके अच्छे से, और उसे ईमेल मार्केटिंग मार, हमें जो प्रोजेक्ट हायर करेगा उस वो हमें कुछ ईमेल्स देगा और उस पर बढ़िया से मेल करके हमें मेल करना है, बढ़िया से इनबॉक्स में बढ़िया से वो डिस्क्राइब करके मेल करना होता है, मार्केटिंग का, उनके प्रोडक्ट का एडवर्टाइजमेंट करना होता है, ठीक है ना गाइस। ये क्लियर हुआ। अगर चलो ठीक है ये भी आपको नहीं आ रहा तो नेक्स्ट देख लेते हैं। ये तो गाइस हर हाल में आप जानते ही होंगे, P D F and Excel C S V conversation, P D F जो होती हैं पीडीएफ जानते होंगे, पीडीएफ होती हैं, उन्हें हमें एक्सेल की फ़ाइल में कन्वर्ट करना है, ठीक है। और अब आ गया नेक्स्ट पे copy paste task. Copy paste बिल्कुल ईजी है, एक चार साल का बच्चा नहीं, बच्चा भी कर लेगा अगर उसे बता दिया जाए कि यहाँ से कंट्रोल सी करना है और कंट्रोल we करके यहाँ पे टेप देना है, ठीक है। अब दोस्तों आगे देख लेते हैं टाइपिंग वर्क। ये टाइपिंग वर्क किसी भी तरीके का होता है, हो सकता है। तो अब हमारे पास कितनी सर्विसें हुई, दोस्तों पहली तो ये हो गई एक एंड दो तीन चार पाँच। ओके गाइस, आप पांच सर्विसें प्रोवाइड करा सकते हो बिल्कुल फ्रेश तरीके से, ठीक है ना। पांच सर्विस प्रोवाइड करा सकते हैं। अब हमारा, हमारी सर्विसें यहाँ पे हमने चूज़ कर लिया कि हाँ भाई हमें इतना काम आता है, हम इतनी सर्विस प्रोवाइड करा सकते हैं। अब दोस्तों सेकंड टिप्स की तरफ चलते हैं। यहाँ पे हमें बी जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ होती हैं वो अपनी जो ऐड चलते हैं, दोस्तों आपने देखा होगा जो ऐड चलते हैं वो क्या करते हैं कि अपना एक एनिमेशन बनवाते हैं, ठीक है। ये वर्क हुआ कंप्लीट। दोस्तों मैं एक बार फिर से आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दूं। आ, आ, मान के चलो आपने ये सर्विसें जो जो हमें आ रही थी ये आपने डिस्क्राइब कर दी अपनी गिग में, ठीक है। अब वहाँ पे ये तो फर्स्ट था कि आपको सिंपली ये चीज़ें तो सीख ही जाओगे। एंड मैं आपको सेकंड जो बात कर रहा था स्टार्टिंग में, वो सेकंड इस बात ये कर रहा था कि गाइस एक एनिमेशन टाइप वर्ड्स होते हैं लाइक जो एड्स में यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। अब मैं आपको डेमो दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो दोस्तों चलिए मैं थोड़ा डेमो भी दिखा देता हूँ आपको। और वो ना एक वीडियो स्क्राइब के थ्रू एनिमेशन बनाया जाता है, वो बिल्कुल इजी है गाइज। अगर आपको लग रहा हो कि यार अब क्या बता दिया ये कैसे होगा, नहीं, वो बिल्कुल इजी है और आप अच्छे से बना सकते हैं उसे, कुछ कोई भी ज़्यादा हार्ड नहीं है। शायद मैंने ये डिलीट कर दिया, मैं यहाँ से इसे आ, फिर से रिस्टोर कर लेता हूँ दोस्तों, और ये आ गया। तो दोस्तों देखिए मैं इसे प्ले करके दिखाता हूँ। ये मैंने कुछ एक प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट नहीं गई, ये अपनी वीडियो बनाई थी शायद, तो वो डली हुई है। मैं आपको
हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ अच्छे होंगे।
देखिए दोस्तों इस टाइप का एनिमेशन होता है ये।
एंड दोस्तों स्वागत करता हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल genius guru में। दोस्तों आज फिर से एक शानदार वीडियो में आप सभी का।
तो दोस्तों ये एक एनिमेशन होता है और इसी टाइप का जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं वो बनवाते हैं हम पे ये एनिमेशन, और इन्हीं का पाँच पाँच मिनट का दो दो मिनट का एनिमेशन बना के लोग महीने के चालीस से पचास आराम से अर्निंग कर रहे हैं। तो दोस्तों अब क्वेश्चन आपका ये होता है कि मैं क्यों नहीं कर रहा। जी हाँ दोस्तों, मैं इसी पे वर्क कर रहा हूँ। जैसे कि आपने देख पाया मैं अभी फर्स्ट सर्विस यूज़ कर रहा हूँ, data mining, data entry and इस टाइप की ये सारी सर्विसें मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ गाइस। तो इनके लिए मुझे थोड़ा और टाइम देने की ज़रूरत है, और जैसे इस पे वर्क मिलने लगता है और वर्क एक बार मिल मिलने लग जाए फिर तो गाइस मस्त तरीके से आप लाइफ टाइम अर्निंग कर सकते हैं, ठीक है ना। अब क्वेश्चन ये आता है कि इस टाइप की जो वीडियोस होती हैं वो हम कैसे बना सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये भी बहुत इजी है, तो मैं आपको ये भी बता दूं दोस्तों, सिंपली आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है अपने लैपटॉप में, ठीक है। देखो पहले तो हमें Fiverr का अकाउंट बनाना है। Fiverr अकाउंट आपको ऐसे बनाना है कि सिंपली आपको यहाँ पे Fiverr टाइप कर देना है। मैं आपको इंगीटो मोड पे लेके चलता हूँ। यहाँ पे मैंने इंगीटो मोड ओपन कर ली और यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ दोस्तों fiverr.com, ठीक है ना। ये fiverr.com मैंने टाइप कर लिया। अब गाइस यहाँ पे क्या करेंगे, ये थोड़ा नेटवर्क मेरा स्लो है, तो यहाँ पे आपको लेफ़्ट राइट कॉर्नर में एक साइन इन और ज्वाइन का आपको वो दिख रहे हैं, ठीक है ना गाइस। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि ज्वाइन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन पूछ रहा है कि आप किससे साइन इन करना चाह रहे हैं। यहाँ पे एक तो हो गया फेसबुक एंड एक गूगल। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप सिंपली गूगल से ही साइन अप करें, ठीक है ना गाइस। यहाँ पे गूगल से आप साइन अप करने के बाद जब कंटिन्यू करोगे, ओके, तो मैं देख लेता हूँ, यहाँ पे कर देता हूँ। तो मैंने कंटिन्यू विद गूगल पे क्लिक किया और जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का एक पॉपअप खुल जाएगा और यहाँ पे हमें आपकी जो पर्सनल ईमेल आईडी है वो यहाँ पे एंटर कर देनी है, ठीक है ना गाइस। तो मैं यहाँ पे एंटर कर देता हूँ और ये मैंने एंटर कर दी और दोस्तों यहाँ पे मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये हमसे मांग रहा है पासवर्ड, यहाँ पे हमें पासवर्ड डाल देना है। ये मैंने डाल दिया और ये पासवर्ड थोड़ा गलत बता रहा है, देखते हैं क्या इश्यू है। और यहाँ पे थोड़ा टाइम ले रहा है। ये दोस्तों मैंने पास पासवर्ड साइड मुझे फॉरगेट करना पड़ेगा, मुझे लग रहा है कि मैं भूल गया हूँ। तो दोस्तों मैं फॉरगेट कर लेता हूँ जल्दी से। नहीं, शायद यही है। ओके गाइस, ये ओपन हो गया है। तो यहाँ पे मैं इसे वेरीफाई कर देता हूँ कोड के अकॉर्डिंग। दोस्तों यहाँ पे एक कोड जाएगा मेरे फ़ोन में, तो मैं सिंपली वो कोड एंटर कर देता हूँ और ये मैंने कोड एंटर कर दिया और इसे मैं लॉगिन कर लेता हूँ, ठीक है गाइस। इतना क्लियर हुआ।
अब दोस्तों यहाँ पे कुछ ये लोडिंग लेगा और लोडिंग करने के बाद थोड़ा सा ये देखिए इस टाइप का ओपन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये ओपन हो गया। अब हमें क्या करना है कि आपको पहले इतना बना के छोड़ देना है, ठीक है। आपको इतना बना के छोड़ देना है, कुछ नहीं करना है। और, और बेसिक सा कुछ है दोस्तों, मैं आपको बता दे रहा हूँ। यहाँ पे आपको सिंपली यहाँ पे आपका वो वाला फ़ोटोज़ आ जाएगा। अगर ना आए तो दोस्तों आप अच्छे से आ, दूसरा वाला भी कर सकते हैं। मेरे दोनों पे यही लगा है। ठीक है गाइस, ये आप पहले इसे बना लीजिए, नहीं तो वीडियो और थोड़ा लेंथ बड़ी हो जाएगी। और अब मैं सेकंड टिप्स की तरफ आपको लेके चलता हूँ। सेकंड नहीं, I mean guys video scribe की तरफ जो एनिमेशन था वो हम कैसे बना सकते हैं। ठीक है, तो एनिमेशन को हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ क्लियर हुई, आपको Fiverr का एक अकाउंट बनाना है। ठीक है ना गाइस, Fiverr का अकाउंट बना के अब आपको क्या करना है, आप जो मेरी नेक्स्ट वीडियो होगी वो आप बता देना कि आपको कहाँ पे किस किस कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, तो मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो जो है उसी के अकॉर्डिंग बनाऊंगा। ठीक है गाइस, तो अब नेक्स्ट नेक्स्ट उसकी तरफ चल लेते हैं दोस्तों। ये देखिए मैंने ऑलरेडी जो इसका सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल कर रखा है। अगर आपने अभी तक इंस्टॉल नहीं किया है दोस्तों तो आप बता दीजिएगा। अगर आप पहले तो जो Fiverr का है उसी प्लेटफॉर्म को अच्छे से रेडी कर लीजिएगा, उसमें कुछ बढ़िया से डिस्क्राइब करते हैं अपनी इन्फॉर्मेशन जो, जो आपको स्किल्स है। और ये वीडियो देखने के बाद अब मुझे नहीं पता यहाँ तक कि आधा घंटे तक किसी ने वीडियो देखी होगी, but guys I am sure अगर किसी ने देखी है तो प्लीज़ यार कमेंट करना, और मैं आप किस नेक्स्ट टॉपिक पे जो चाहते हैं मैं वो उसको एक बढ़िया से अलग से पर्सनली आपके लिए एक वीडियो बनाऊंगा और उसमें आपका जो क्वेश्चन था वो मेंशन करके आपको सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। ठीक है गाइस, अब यहाँ पे मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। इस पर डबल क्लिक किया और ये थोड़ा प्रोसेस लेगा दोस्तों और ये ओपन हो जाएगा। गाइस इसमें आपको एनिमेशन बहुत अच्छे से कुछ नहीं करना होता है, बस थोड़ी सी बेसिक सेटिंग्स होती हैं और उन्हें हम यूज़ करके बढ़िया बढ़िया तरीके से एक अच्छा सा एनिमेशन बना सकते हैं। और ये एनिमेशन का प्रोजेक्ट हमें मिलता है कंपनियों से। ठीक है गाइस, ये यहाँ पे इस तरीके का कुछ ओपन होगा और यहाँ पे ये ऑलरेडी एक आपने अगर अकाउंट नहीं बनाया होगा मैं आपको इसके बारे में एक्सप्लेन करके बाद में बताऊंगा कि आपको कहाँ से डाउनलोड करना है, कैसे अकाउंट बनाना है और क्या-क्या करना है। क्योंकि दोस्तों वीडियो वैसे भी लंबी होने हो रही है, तो इस वजह से मैं आपको थोड़ा वन आवर्स में ही कंप्लीट करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है ना गाइस। तो यहाँ पे मैंने अभी आपको तब जब आप खोलेंगे तब आपको क्रिएट पे क्लिक करना है, बट मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों, ये मैंने कुछ प्रोजेक्ट रेडी किए थे, मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये सारे प्रोजेक्ट थे, आई I mean mean, ये मेरी वीडियोस के हैं, तो मैंने ये सारे बनाए थे। और ये सिंपली बनाने में थोड़ा टाइम लग जाता है, बट वीडियो थोड़ा लंबा था और बहुत मेहनत लग जाती है दोस्तों एक एक वीडियो में। तो वीडियो वो वाला तो लंबा था, बट मैं आपको यहाँ पे शॉर्ट तरीके से इसमें जो बेसिक्स से हैं वो सारे आपको बता देता हूँ। इसी में भी लगभग 20 से 25 मिनट इसी में लग जाएंगे। और दोस्तों 31 मिनट समथिंग हो चुकी हैं। और गाइस यहाँ पे बेसिक्स करते करते पूरा वन आवर्स यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों अब क्या करना है कि जैसे कि आप देखिए यहाँ पे इस तरीके से एनिमेशन होता है बाकायदा इस तरीके से, और यहाँ पे बहुत डिज़ाइनिंग होती है अच्छे से। अगर आप बढ़िया से एक एक स्टेप टाइम दे के अपना अच्छे से सीखोगे तो दोस्तों आप मुझसे भी और बेटर कर सकते हो और अच्छे से अर्न कर सकते हो, कुछ नहीं है इसमें, ठीक है ना। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ इन सब के बारे में। यहाँ पे मैंने ये किया, तो दोस्तों इसे कर देते हैं क्लोज़ और इसे साइड से कर देते हैं थोड़ा, और इसे कर दिया मैंने क्लोज़। अब गाइस यहाँ से ये वाला प्रोजेक्ट हम आ, कट कर देते हैं। अब हमें वो शीट पूरा ही क्लोज़ हो गया, कोई नहीं दोस्तों, मैं इसे दोबारा ओपन कर लेता हूँ। अब फिर से उतनी प्रोसेस लेगा, टाइम पे टाइम हो रहा है गाइस। मैं ये पार्ट थोड़ा कट कर दूँगा। ये ओपन हो रहा है, हो गया। अब यहाँ पे मुझे लॉगिन पे जैसा कि पहले क्लिक किया था ऐसे क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये ये जो दे रखा है ये क्रिएट ए न्यू स्क्राइब, हमें सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। क्रिएट ए न्यू स्क्राइब पे हमें सिंपली से क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे एक हमें कोई वर्ड लेना है, फॉर एग्जांपल हमें आ, टाटा कंपनी ने एक आ, उनका ऐड करने के लिए एक हमें प्रोजेक्ट दिया है। अब अब प्रोजेक्ट तो जब आपको मिलेंगे तब पता चलेगा, बट गाइस मैं एक एक एग्जांपल ले ले रहा हूँ हमें किस तरीके से क्या करना है, ठीक है। जैसे मान के चलो मैंने ले लिया हेलो दोस्तों and welcome to my channel genius Guru, ये ले लेते हैं, ठीक है ना गाइस। तो यहाँ पे पहले तो हम ये लिख लेंगे। देखिए सॉरी मैंने जल्दी से क्लिक कर लिया। यहाँ के ये ऑप्शन के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं, ठीक है। देखिए ये होता है सेव, ठीक है, और ये होता है कट। कट तो आप जानती हैं, इसका काम है कॉपी पेस्ट का, ठीक है। इसका भी हमें कोई यूज़ नहीं है। यहाँ पे हम क्या करते हैं कि कोई ऑडियो या तो जो हम पहले रिकॉर्ड कर लेते या हम जो यूट्यूब वीडियो, जैसे कि मैं एक यूट्यूब वीडियो बना रहा हूँ और मैंने यहाँ पे वॉइस रिकॉर्ड करके इसमें क्या करते हैं कि यहाँ पे हम वॉइस डाल देते हैं उसमें, या हम यहाँ से रिकॉर्ड भी कर, यहाँ से वॉइस, सॉरी वॉइस यहाँ से नहीं है, यहाँ पे बहुत सारे जो बैकग्राउंड पे यूट्यूब वीडियो के बैकग्राउंड पे आपने म्यूज़िक बजते हुए देखे हैं वो इसमें से निकलते हैं। और जो मैं यहाँ पे बता रहा था वो इसमें है रिकॉर्डर वाले में, जैसे कि आप देख सकते हैं वॉइस ओवर, तो यहाँ पे वॉइस ओवर भी कर सकते हैं यहाँ पे। और ये कुछ ब्रश है और यहाँ पे जो हैंड एनिमेशन होता है जो उस पर एनिमा एनिमेशन वैसे चलते हैं कई, जैसे कि आपने अभी देखा था, ठीक है। और यहाँ पे ये स्टार्टिंग से प्ले होता है, स्टार्टिंग से जैसे कि हमने आ, हमें बनाना है दो मिनट का एनिमेशन और स्टार्टिंग का दो सेकंड तक एक कोई हमने एनिमेशन बनाया था, तो और हम अब आ गए हैं दो मिनट तक। तो दोस्तों अगर हमें स्टार्टिंग से दो सेकंड तक, दो, दो सेकंड से लेके दो मिनट तक अगर हमें सारे एनिमेशंस चेक करने हैं तो हमें इसका यूज़ करेंगे, ठीक है ना। और इसका यूज़ है कि जो हमने दो सेकंड वाला ही ओनली बनाया था, या फॉर एग्जांपल कोई भी नया एनिमेशन बनाया है और वो किस तरीके से कहाँ पे बनना है, कैसा मोशन है, किधर से आ रहा है, क्या हो रहा है, उसका प्रीव्यू यहाँ से चेक करेंगे, ठीक है। और रही बात सेव की, तो सेव यहाँ से करते हैं गाइस, अपना जो डेटा है उसे इंपोर्ट यहाँ से करते हैं। और ये वाला ऑप्शन है हमें इधर करने के लिए, लेफ़्ट साइड करने के लिए, और ये अप वाला है और ये डाउन वाला, ठीक है, और ये राइट साइड करने के लिए। और इससे हम इसे माइनस करते हैं, आई मीन जूम आउट करते हैं और इसे जूम करते हैं। और इस वाले ऑप्शन से क्या होता है कि हमने जितना भी दो सेकंड से लेके बीस मिनट या दो मिनट तक जो भी प्रोजेक्ट रेडी किया है वो पूरा देखने के लिए इस पर क्लिक करते हैं, ठीक है। ये समझ आ गया। अब जो भी हम एनिमेशन बनाएंगे वो यहाँ बनाएंगे, इन पे, ये बोर्ड पे एनिमेशन बनेगा। और यहाँ पे हमें लेफ़्ट साइड की तरफ जितने भी एनिमेशन बनाए हैं वो उन्हें सेटिंग्स कर सकते हैं, या उन्हें आ, उनकी जो सेटिंग्स होती हैं मूव मूव करते हैं या राइट करते हैं, उनका टाइम वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं इधर से, ठीक है। और यहाँ पे इधर क्लिक करके जितने भी एनिमेशन हैं इधर के सब सेट कर सकते हैं, ठीक है।
अब दोस्तों अब आया ये, इस पे गाइस क्या करते हैं कि जो भी हमें इमेज लेना होता है वो सभी हम इस ऑप्शन पे क्लिक करके ले सकते हैं। यहाँ पे हम इमेज भी ले सकते हैं और ऑनलाइन जितने हमें इसके वीडियो स्क्राइब की सॉफ्टवेयर में जितने इमेज हैं वो तो ले ही सकते हैं, और अगर हमें नहीं मिल रहा तो वो दूसरा कहीं से डाउनलोड करके इसमें यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप एक चीज़ और शेयर कर दूँ कि आप अपना भी एनिमेशन बना सकते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे हमें कोई वर्ड लिखना होता है, कोई टेक्स्ट लिखना होता है, वो यहाँ से करते हैं, और या हमें इसकी बहुत ज़रूरत पड़ेगी दोस्तों। यहाँ पे हमें जब भी हम उसके प्रोजेक्ट लेंगे तो हमें इस ऑप्शन की बहुत ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ज़्यादातर टेबल्स होती हैं प्रोजेक्ट्स में, जो कंपनीज हमें प्रोजेक्ट देती हैं उनमें टेबल्स क्रिएट करने के लिए होती हैं, तो वो हमें यहाँ से बनानी है, ठीक है। अब गाइस ये सारा हम इरेज कर देते हैं। अब देखते हैं मेन पॉइंट की तरफ, ठीक है। अब गाइस हमारा एग्जाम्पल था कि hello guys and welcome to my channel genius Guru, ठीक है। तो यहाँ से मैं आपको पहले तो हेलो गाइस का एक बेसिक सा वर्ड टेक्स्ट यहाँ पे टाइप कर लेते हैं, हेलो फ्रेंड्स, ठीक है। ये मैंने टाइप कर लिया। यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम इसकी फ़ॉन्ट भी दे सकते हैं। जब आप फर्स्टली इंस्टॉल्ड करोगी तो यहाँ पे आपको फ़ॉन्ट मांगेगा, बट आप ज़्यादातर मैक्सिमम एरियल ब्लैक ही रखना, क्योंकि ये बोल्ड होता है और जो वाइट बोर्ड एनिमेशन होता है उस पर हाईलाइट बहुत अच्छे से होता है। तो जो व्यूअर होते हैं या जो हमें प्रोजेक्ट देने वाला होगा उसे काफ़ी अच्छा लगेगा कि हाँ भाई अच्छे से सुंदर तरीके से दिख रहा है, ठीक है। तो मैक्सिमम हम इसी फ़ॉन्ट को यूज़ करने वाले हैं, एरियल ब्लैक को, ठीक है। इस फ़ॉन्ट को यूज़ करेंगे। अब गाइस यहाँ पे हम इसको कलर दे सकते हैं। कलर हम ज़्यादातर मैक्सिमम दो कलर यूज़ करेंगे, एक ब्लैक एंड रेड, क्योंकि वाइट पे ब्लैक एंड रेड हम ज़्यादा डार्क तरीके से हाईलाइट होता है और उससे हमारा जो प्रोजेक्ट है वो और अट्रैक्टिव लगता है, ठीक है ना। तो दोस्तों यहाँ पे हम ब्लैक चूज़ कर लेते हैं या हम रेड चूज़ कर लेते हैं, ठीक है। रेड करके देख लेते हैं अब, ठीक है। ये हमने देख लिया। अब यहाँ पे दोस्तों इनके बारे में आपको समझा दूँ, ये थोड़ा मैंने एरो ले लिया और ये है लेफ़्ट साइड का सेंटर, ठीक है। ये मीडियम है और ये राइट साइड का है, ठीक है। तो हमें ना हमें मीडियम रखना है, ठीक है। ज़्यादातर फ़ॉन्ट जो हैं हमें मीडियम रखने होते हैं, तो हमें मीडियम रखना है गाइस, ठीक है। ये हमने मीडियम कर दिया और यहाँ पे सिंपली ये आपको दिख रहा है राइट का, यहाँ पे हमने राइट पे क्लिक कर लिया और गाइस इसे थोड़ा बड़ा कर लेते हैं और इसे यहाँ पे सेट कर लेते हैं। इतना गाइस क्लियर हुआ। ये थोड़ा हमने स्मॉल में बना दिया है गाइस, हमें ये कैपिटल में बनाना है। तो सिंपली अगर आपको कोई टेक्स्ट एडिट करना है तो सिंपली हम उस पर डबल क्लिक करेंगे, ठीक है।
डबल क्लिक करने के बाद आपको एडिट टेक्स्ट पे जाना है। यहाँ पे देखिए वही टेक्स्ट आ गए, तो हम इसे कैप्स लॉक की मदद से पूरा कैपिटल कर लेते हैं, ठीक है गाइस। हेलो फ्रेंड्स, ओके, ये मैंने कर लिया और इस पर फिर से क्लिक कर देते हैं। अब देख सकते हैं आप काफ़ी सुंदर लग रहा है। अब दोस्तों हम इसकी हैंड राइटिंग और देख लेते हैं। हैंड राइटिंग गाइस, यहाँ से अगर मैं ये वाला हैंड करता हूँ तो देखिए गाइस इस तरीके से लिख के आएगा, जैसे कि आप अभी देख पा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे ये प्रीव्यू दिखाता है। अब मुझे इस तरीके का अगर नहीं चाहिए तो मैं यहाँ से अगर हम नो हैंड कर देंगे तो नो हैंड पे कोई हैंड नहीं आएगा, ये ऑटोमेटिकली ड्रॉ होगा बढ़िया से, ठीक है। और जैसे कि आप अब इस चीज़ को तो समझ गए, तो मैं यहाँ पे ये वाला हैंड कर लेता हूँ। ये एक मशीनरी हैंड है तो इसे नहीं करते हैं हम, सिंपली आ, ये वाला हैंड कर लेते हैं, ठीक है। ये काफ़ी खूबसूरत लग रहा है, ठीक है। इसे हम क्लिक कर देते हैं। अब अब दोस्तों मोस्टली हाँ, इसमें सबसे ज़्यादा वर्क आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली चीज़ ये है कि जब भी हम कोई चीज़ सेट कर लेंगे तो हमें ये जो आपको मैं आपको ड्रॉ करके दिखा दूँ, क्योंकि ये दिखे या ना दिखे, ये देखिए ये आपको एक कैमरा सेट का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। करंट पोजीशन ये आप पढ़ भी पा रहे हैं, set camera to current position की वर्ड की जो करंट पोजीशन है, जो व्यूअर है, जो कैमरा है, उसे वहीं पे सेट कर दो, ठीक है। तो हम सिंपली इस पर क्लिक कर देंगे और उसे सेट कर देंगे। ये मैंने क्लिक कर दिया। अब इसकी मूवमेंट नहीं होगी। एक बार देख लेते हैं कि इसका यूज़ क्या है, मैं आपको लाइव दिखा दे रहा हूँ, तो ये है कि आपको अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। वैसे हम यहाँ पे क्लिक करके देखेंगे तो ये बीच में ही रह जाएगा, ऊपर नहीं जाएगा, ये रह गया। अब अगर यहाँ पे हम कोई भी चीज़ और बनाते हैं तो वो भी बीच में रह जाएगी। फॉर एग्जांपल ये हम इसका अभी प्रीव्यू देख लेते हैं। देखिए ये हमने डिस्क्राइब किया और ये देखिए इस टाइप का आएगा, तो ये काफ़ी भद्दा लग रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है, ठीक है। तो हमें सिंपली ये डिलीट कर देना है और इसे ऊपर करके, और दोस्तों हम क्या करते हैं कि इसका कैमरा सेट कर देते हैं, ठीक है। ये कैमरा हमने सेट कर दिया। अब देखिए ये यहीं की यहीं बनेगा और यहीं रहेगा बनने के बाद, ठीक है। जब हम और एनिमेशन बना देंगे तब गाइस ये थोड़ा <coughs> और अट्रैक्टिव दिखेगा, और ये जो अभी डाउन हो रहा है ये डाउन हो अब फिर नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे और एनिमेशंस बन जाएंगे। अभी ये एम्प्टी है पूरा पेज, ठीक है। हेलो फ्रेंड्स, अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ वेलकम टू माय चैनल. अब वेलकम वेलकम के लिए हमें एक एक हैंड लगाना है गाइस, एक एस वी जी हैंड लगा दे रहे हैं जिससे और अट्रैक्टिव लगेगा, ठीक है। तो हम वेलकम के लिए यहाँ से एक एस वी जी इम्पोर्ट कर लेते हैं। और मैं आपको यहाँ पे एक वेबसाइट और रिकमेंड करूँगा जिसमें हमें बहुत सारे हैंड मिल जा आई I mean mean, बहुत सारे एस वी जी वो मिल जाते हैं जो हम अच्छे से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो हम उस वेबसाइट को देख लेते हैं गाइस। यहाँ पे मैं आपको वो वेबसाइट दिखा दे रहा हूँ, उसका नाम है फ्लैट आइकन, ठीक है, फ्लैट आइकन, ठीक है। ये सेकंड पे देखिए, ये क्या सिंपली यहाँ पे आपको बहुत सारी ऐसी फेविकॉन और S V G animations, P N G बहुत सारे मिल जाते हैं जो हम अच्छे से यूज़ कर पाएँ, ठीक है गाइस। तो यहाँ से सिंपली मैं एक आपके सामने लाइव कोई डाउनलोड करके वहाँ पे ले चलता हूँ। जैसे हमने वेलकम वाला चाहिए तो हम यहाँ पे लिखेंगे वेलकम, ठीक है, और यहाँ पे एंटर करेंगे। तो जैसे हम एंटर करेंगे तो वेलकम टाइप हमारे सामने बहुत सारी इमोजीज ओपन होंगी। ये थोड़ा प्रोसेस ले रहा है इस इंटरनेट की वजह से। और ये देखिए वेलकम आ गया। अब यहाँ पे हमें आ, कौन सा अच्छा लग रहा है तो गाइस वो सिलेक्शन कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं और देख लेते हैं थोड़ा। तो बस ये वेलकम से रिलेटेड अभी इतनी ही है, तो हम इनमें से कोई सा भी ले लेते हैं ऐसे ही। तो दोस्तों ये हमने ले लिया ये वाला, ठीक है। इस पे हम सिंपली टैप करेंगे और हमेशा एस वी जी सेव करें क्योंकि S V G fast reload होता है और अगर पी एन जी करोगे तो वैसे उसमें थोड़ा टाइम लगता है। तो हमें मैक्सिमम एस वी जी सिलेक्ट करना है और ये फ्री डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। जैसे आप फ्री डाउनलोड पे क्लिक करोगे तो ये लेफ़्ट साइड के कॉर्नर में ऑटोमेटिकली डाउनलोड पे लग जाएगा। ये थोड़ा इंटरनेट स्लो होने की वजह से ये प्रॉब्लम फेस करने को करनी पड़ रही है गाइस। ये डाउनलोड स्टार्ट तो हो गई है बट अभी नहीं हो पा रहा है। तो मुझे लगता है कि थोड़ा इंटरनेट प्रॉब्लम है गाइस यहाँ पे, तो मैं इसे रिमूव कर देता हूँ, बट करना यहीं से है गाइस। ये थोड़ा डाउनलोड हो जाता है। और देखिए मैं आगे का प्रोसेस आपको बता दे रहा हूँ। जैसे ये डाउनलोड होके यहाँ पे कोने में लेफ़्ट साइड आ जाता है, ये चीज़ तो आपको भी पता होगी। और फिर क्या करना है कि फिर से हमें वीडियो स्क्राइब की फोल्डर, वीडियो स्क्राइब की सॉफ्टवेयर को ओपन कर लेना है। ये मैंने ओपन कर लिया और फॉर एग्जांपल मान लेते हैं वो वो वाला ये पीएनजी है, ठीक है, ये वाला, ठीक है, जैसे हमने अभी जो डाउनलोड किया था वो ये पीएनजी है। अब आपको ये अच्छे से यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। Hello friends, hello friends and welcome to my channel, you welcome to my YouTube channel genius Guru, ठीक है। हेलो फ्रेंड्स वेलकम, यहाँ पे वेलकम का आ जाएगा इस जगह का, इस देखिए मैं आपको दिखा दे रहा हूँ ड्रॉ करके। देखिए इस जगह तो वेलकम का आ जाएगा, इस जगह पूरा, ठीक है, यहाँ पे एक वेलकम का आ जाएगा। अब welcome to my YouTube channel, YouTube channel को जब हम नीचे करेंगे तो बहुत अच्छा बेहतरीन लगेगा। वो डाउनलोड नहीं हो रहा है, अदरवाइज़ मैं और अच्छे से आपको रेडी करके दिखाता। और गाइस हमें मेक श्योर कि ज़्यादा खींचना नहीं है, हमें एक पेज जो हमें दिख रहा है हमें उसी पे एक पेज सेट करना है, अदरवाइज़ ये पूरा प्रेजेंटेशन स्लाइड है वो बिगड़ जाएगी। और हाँ, practice more perfect your learning, ठीक है ना, तो प्रैक्टिस करते रहना है दोस्तों, प्रैक्टिस के बिना कुछ नहीं होता। ही मैं आपको बेसिक सा बता रहा हूँ, आपको प्रैक्टिस अच्छे से करनी है। और बहुत बार आपका दिमाग भी ख़राब होगा, मुझे पता है, क्योंकि मेरा हुआ है बहुत बार। मुझे ऐसे मतलब पता नहीं इतना इरिटेशन सा हो जाता था कि यूँ लगता था छोड़ो यार कुछ नहीं। बट गाइस वही है कि जब भी हमें ये सब करने, ये सब ऐसे डिमोट वाले, डिमोटिवेशन वाले थॉट आए ना, तो हमें एक बात याद करनी चाहिए कि हमने ये स्टार्ट क्यों किया था। हम जब स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले वो चीज़ सोचते हैं, अपनी बेनिफिट सोचते हैं सबसे पहले कि जी हाँ शायद हाँ मैं भी ये करूँगा। और जब हम एंड करते हैं तो देखते हैं शायद कोई मोटिवेशन थॉट कहीं से जाग जाए कि नहीं यार रहने दो, मत छोड़ो। वो आपने थॉट एक लिखा देखा है ना, नेवर गिव अप, कभी ना छोड़ो। ठीक है गाइस, तो अपने प्रोजेक्ट पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं हमने यूट्यूब का एक ले लिया, तो इसमें हम कोई एनिमेशन डालते हैं बढ़िया सा। और ये यहाँ पे आप हैंड भी चेंज कर सकते हैं, बहुत सारे हैंड दिए रखे हैं। और यहाँ क्रिएट ए न्यू हैंड, यहाँ पे अपना भी हैंड आप यूज़ कर सकते हैं, बट यहाँ कोई नहीं, हमें जो है वो यूज़ करना है। तो यहाँ पे इसकी भी पोजीशन सेट कर दीजिए। और यहाँ पे देखते हैं गाइस, ये देखिए, और ये यूट्यूब वाला बनना है। और हाँ एक चीज़ और क्लियर कर दें दोस्तों, ये जितना जल्दी और वैसा आई मीन जितना लेट बनना है, यहाँ पे हम इसकी आ, क्या वो मोशन यहाँ से बढ़ा सकते हैं। देखिए गाइस, यहाँ पे अगर मैं इसे माइनस कर दूँगा और माइनस कर दूँगा तो यहाँ पे अब देखिए ये पहले से जल्दी बनेगा, ये और जल्दी बनने लग गया। और ये अगर हम चाहते हैं वो हम सेट करते हैं अपनी वॉइस ओवर की वजह से। जैसे हम बोल रहे हैं कि hello guys and welcome to my channel YouTube, ऐसे करके मतलब थोड़ा स्लो स्लो बोलते हैं, तो उस तरीके से हमें थोड़ा वॉइस होती है और जो हमारा एनिमेशन बनना है उसके बीच का जो ड्यूरेशन है उसे मैच करना होता है। ठीक है, ये क्लियर हुआ। अब गाइस नेक्स्ट आपको क्या करना है कि ये चीज़ क्लियर होगी और इसे मैं हाई रिजोल्यूशन में अपने आ, ठीक है, ये हमने बना लिया hello friends and and welcome. कोई नहीं, हम यहाँ पे लिख लेते हैं, थोड़ा अच्छा लगेगा। To my welcome to my, ये हम थोड़ा इसे जूम कर लेते हैं और इसे यहाँ पे रख लेते हैं। ठीक है, hello friends welcome to my YouTube channel genius Guru, genius Guru और लिख लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी से आ, लिख देता हूँ genius guru. ठीक है ना गाइस, ये मैंने किया और यहाँ पे अब गाइस देखिए किस तरीके से आपको सेट करना है। इसका कलर जो है हम चेंज कर दे रहे हैं, इसका कलर हम रेड कर देते हैं और रेड करने के बाद ये काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। ओ शिट ओ शिट, अब ये आप आए जूम आउट कर लीजिए गाइस, ये थोड़ा ज़्यादा हो गया जल्दी जल्दी में, ये हो गया। ओके, कंट्रोल स्क्रॉल करके आप इसे कंट्रोल और स्क्रॉल करके आप इसे और वो ये कि आपको प्रैक्टिस करना है। ठीक है गाइस, यहाँ पे मैं इसे थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, ये हो गया। अब गाइस अब देख लेते हैं, इसे थोड़ा सेट करना है। पहली लाइन है हमारी हेलो फ्रेंड्स, तो हेलो फ्रेंड्स ये आ गई। तो हमें कितनी सेकंड में ये बोला हेलो फ्रेंड्स, वो हमें यहाँ पे रख देना है। एंड सेकंड आ गई वेलकम, वेलकम हमें अब ये है, इसे हमें ड्रॉप डाउन करके हेलो फ्रेंड्स के नेक्स्ट में लाना है और इसका भी हम टाइम सेट कर देते हैं। अब आया यूट्यूब, यूट्यूब का भी हम थोड़ा टाइम सेट कर देते हैं। अब आया जीनियस और इसका भी टाइम सेट कर देते हैं। ठीक है गाइस, ये हुआ। अब हमें इन सभी को इन सभी को कैमरा सेट कर देना। ठीक है गाइस, कैमरा सेट मोस्टली है, ये हमें नहीं भूलना। दोस्तों आपको अभी थोड़ा आ, लग रहा होगा कि यार ये तो बहुत हार्ड है ये वो। गाइस जब हम पहली बार कोई चीज़ करते हैं तो हमें लगता है, बट जब आप करते रहते हैं करते रहते हैं और बढ़िया से जब दो चार प्रोजेक्ट कंप्लीट करोगे और तो दोस्तों आपको इसमें मज़ा, वो कहते ना है कि अपने काम से अगर प्यार करोगी तो लाइफ बन जाएगी। तो हमें अपने काम से प्यार करना सीखना चाहिए, क्योंकि लाइफ तो हर किसी को बनानी है। यहाँ पे मैं आपको एक बढ़िया सा एग्जांपल ये देना चाहता हूँ कि मान के चलो अगर आप कोई गवर्नमेंट प्रिपरेशन करते हो, ठीक है ना, आप गवर्नमेंट प्रिपरेशन करते हो, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। अब मैं यहाँ पे ये नहीं कह रहा कि कोई गवर्नमेंट प्रिपरेशन करना बुरी बात है, नहीं गाइस, ये चीज़ें बहुत अच्छी हैं, बट यहाँ पे बस एक कंपैरिजन सा करना चाह रहा हूँ छोटा सा, कि अगर आप करते हो तो फॉर एग्जांपल बढ़िया से करोगे तो आपको दिल्ली, आगरा, लखनऊ कहूँ बढ़िया से जाना पड़ेगा प्रिपरेशन करने, ठीक है। अब वहाँ पे प्रिपरेशन करोगे तो श्योरिटी ये नहीं रहती कि जॉब लगेगी भी या नहीं, क्रैक होगा एग्ज़ाम या नहीं, बिकॉज़ मैक्सिमम लोगों का ऐसा होता है और मैक्सिमम लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं कंपटीशन एग्ज़ाम की, ठीक है ना, तो हमें ये श्योरिटी नहीं रहती। तो अब वो जो आपने तीन चार साल पाँच साल दबा के बढ़िया से तैयारी की आपने किसी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की, अगर आप, मैंने तो यहाँ पे आपको सिक्स मंथ का ही ड्यूरेशन दिया था, अगर आप यहाँ पे एक साल मैक्सिमम एक साल अगर इन सब में डेली आप दो घंटे देते हैं, एक घंटे देते हैं, ओनली एक घंटा दीजिए डेली। जैसे आपने, मुझे नहीं पता सभी ने इस वीडियो को देखने में एक घंटा दिया होगा, बट जो देख रहा है अभी भी, मैं उससे कहना चाहूँगा भाई तू कर सकता है, तो आज से स्टार्ट करिए। जो भी प्रॉब्लम हो यूट्यूब चैनल की अबाउट में मेरा जीमेल आईडी है, उस पर कांटेक्ट करो। मैं आपको रात के बारह बजे अगर आप कॉल करोगे तब भी मैं आपको रिप्लाई दूंगा और आपकी हेल्प करूंगा, ठीक है ना गाइस। बस यही कहना चाहूँगा कि अगर किसी का भी हम प्रिपरेशन करते हैं तो यार उसमें टाइम लगता है, ठीक है ना, तो इसमें भी टाइम लगेगा, तो टाइम लगेगा और हमें अपनी स्किल्स सब डेवलप करनी करनी जानी है, करनी जानी है, जब तक करनी है जब तक कुछ अर्निंग ना कर लें, ठीक है ना। ये एक पागलपन सा जुनून सवार करना पड़ता है तभी कुछ हो पाता है दोस्तों, ये चीज़ क्लियर है, ठीक है। तो ये जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये मैंने सिंपली बना लिया। अब हम एक बार इसे प्ले करके देख लेते हैं यहाँ से। ओ शिट गाइस, ये थोड़ा आ, ये हम थोड़ा नीचे कर लेते हैं इसे क्योंकि ये ऊपर जा रहा था। अब गाइस यहाँ पे हम इसे कैमरा सेट भी कर लेते हैं, थोड़ा इसका कैमरा सेट कर लेते हैं, इसका भी दोबारा से कर लेते हैं, इसका भी दोबारा से कर लेते हैं। और ये ऑटो शेप सबसे अच्छा वो है इसमें, जब भी हम कोई प्रोजेक्ट बनाते हैं तो इमरजेंसी बैकअप ही ऑटोमेटिकली लेता रहता है, ठीक है। तो हम यहाँ से थोड़ा इसे देख लेते हैं, ये देखिएगा इस अब ठीक है, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। अब हम देख लेते हैं, hello friends and welcome to my YouTube channel genius guru. ये हमने काफ़ी लेट बोला, ठीक है ना गाइस। अब हमें थोड़ा और फास्ट बोलना है, हमें थोड़ा फास्ट करना है, तो यहाँ से हम इसकी डेंसिटी और कम कर देंगे, ड्यूरेशन ये और फास्ट बनेगा, ठीक है ना, ये और फास्ट बनेगा। तो देख लेते हैं यहाँ से एकदम से। Hello friends and welcome to my YouTube channel genius guru, ठीक है। ये काफ़ी बेटर लगाना। अब ये तो मैंने एक डेमो दिया और आप अच्छे से अगर बढ़िया से इसमें प्रैक्टिस करते रहेंगे तो बहुत अच्छे से और इससे भी बहुत अच्छा कूल सा बना लोगे आप, ठीक है ना। तो ये चीज़ क्लियर हुई। अब आप जैसे आ, किसी ने हमें प्रोजेक्ट बनवाया, मान के चलो फाइव मिनट्स का, ठीक है, फाइव मिनट्स का। और गाइस एक बात और, जब भी हम किसी का प्रोजेक्ट कंप्लीट करके देंगे तो हमें हंड्रेड परसेंट श्योर होना है। हंड्रेड परसेंट पहले खुद से ही देखना है कि प्रोजेक्ट में कहीं छोटी सी मिस्टेक तो नहीं है। छोटी छोटी मिस्टेक्स हमें बहुत बड़ी मिस्टेक्स होती हैं, वो हम सोचते हैं कि नहीं छोटा है क्या है जाने दो, नहीं वो छोटी मिस्टेक्स बहुत बड़ी मिस्टेक्स होती हैं, तो हमें उस पर अच्छे से ध्यान देना है और वही मिस्टेक्स नहीं करनी है। ओके गाइस, अब चलते हैं। जैसे किसी ने आ, किसी जैसे हमने जिसने हमें हायर किया है और उसने हमें प्रोजेक्ट दिया फाइव मिनट का, ठीक है, फाइव मिनट का अगर प्रोजेक्ट दिया तो हम उसे हाँ फाइव मिनट की में कैसे बने, क्योंकि ये तो लगभग एक मिनट का होगा, ठीक है। तो हम इसे ऊपर स्क्रॉल कर देंगे ऐसे करके माउस की मदद से, ठीक है, राइट लेफ्ट क्लिक करके। ओके गाइस, अब हमें नेक्स्ट लिखना है। जैसे मैंने बोला कि hello friends and welcome to my channel genius Guru. अब आगे की लाइन जो है, जैसे हम कुछ भी सोच लें या ये सोच लें कि आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, तो हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं। पहले तो हम वीडियो का देखो, हम जो भी वर्ड बोलते हैं उनमें देखते हैं कि क्या चीज़ मेन है। तो इसमें हम वीडियो हमारा मेन सब्जेक्ट है कि आज की इस वीडियो में ही तो हम बताने वाले हैं, तो हमें मेन चीज़ फोकस करना है और वही मेन चीज़ हमें ड्रॉ करनी है अकॉर्डिंग टू पिक्चर, पिक्चर से, ठीक है। तो हमें मेन चीज़ यहाँ से हमारी वीडियो है, हम वीडियो का एक सिंबल ले लेते हैं। तो यहाँ पे वीडियो तो आ, नहीं है, यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं वीडियो, ठीक है गाइस, यहाँ पे हम वीडियो सर्च कर लेते हैं। गाइस यहाँ से हमें कोई चीज़ नहीं मिलती तो जैसा कि मैंने आपको एक वेबसाइट को रिकमेंड किया था, तो आप वहाँ से भी ले सकते हैं। अब वीडियो गाइस इसमें बहुत बहुत वीडियोस आ गई, तो हमें सिंपली ये वाला इसमें लग रहा है कि हाँ भाई वीडियो है, वीडियो मेकर है, ठीक है। तो हमने क्या बोला था आज की इस वीडियो में, <clears throat> तो यहाँ पे हम लिख ले रहे हैं आज की today's video, today today's this video, ठीक है गाइस। यहाँ पे हम इसे सेट कर लेते हैं थोड़ा जूम करके, टुडे दिस वीडियो, और इसे थोड़ा यहाँ कर लेते हैं, ठीक है, और इसे थोड़ा कर लेते हैं। और यहाँ पे गाइस हम चाहते हैं तो एक चीज़ और लगा देते हैं, यहाँ पे हम ये वाला एरो और लगा देते हैं तो काफ़ी बेटर रहेगा, क्योंकि हमें आपने देखी होंगी इंटरनेट पे बहुत सारी ऐसी वो होंगी। तो टुडे दिस वीडियो हमें थोड़ा पहले हम चाहते हैं कि ये टेक्स्ट लिखे हमारा, ठीक है, और टेक्स्ट जल्दी लिख जाए तो हम इसकी वो कम कर देते हैं ड्यूरेशन। और ये तो हमारा बहुत जल्दी लिखे और ये इससे पहले आए वीडियो एनिमेशन से पहले, और ये हमारा जल्दी लिखे लगभग तीन सेकेंड में लिख जाए तो हम यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट थ्री करके ओके कर देते हैं, ठीक है। और इसे भी थोड़ा कम कर देते हैं गाइस, इसे तीन पे ही, तीन पे ही रखते हैं। अब देख लेते हैं। और हाँ, सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट हम इसका जो कैमरा सेट है वो कर देते हैं। ये हमने कैमरा सेट कर दिया। अब देखते हैं इसे कैसा लग रहा है। टुडे इन दिस वीडियो थोड़ा टाइम लग रहा है गाइस आज की इस वीडियो में। ये दोस्तों पूरा आ गया ना, तो हम जितना बनाते जाएंगे वो पूरा आता जाएगा। तो हमें इसका थोड़ा टाइम और सही से ये हमें फाइव करना है और इसका टाइम और थोड़ा कम कर देना है। और दोस्तों हम एक चीज़ और बताना भूल गए इसमें, इसमें आपको जैसे ये हमें ज़ीरो कर देना है, ये ज़ीरो, जैसे कि हमारा जिसमें वो टाइम लग रहा है, जैसे एक एनिमेशन बन के तैयार हुआ तो वहाँ पे दूसरे एनिमेशन में थोड़ी सी जो सेकंड लगती हैं वो यहाँ पे लगती हैं, पॉज और ट्रांसमिशन। ये हमें पॉज और ट्रांसमिशन ज़ीरो रखना है। तो इससे होता क्या है कि एक जो हमने एनिमेशन को टाइम दिया है वो एनिमेशन जैसे ही बंद होगा उसके तुरंत बाद ही दूसरा एनिमेशन स्टार्ट होने में आप अपने हिसाब से कितना टाइम देना चाह रहे हो। तो अगर हमारी जो हमने वॉइस ओवर किया है उसमें कोई टाइम नहीं है, उसमें जल्दी जल्दी बस होता जा रहा है, तो यहाँ पे हमें ज़ीरो ड्यूरेशन रखना है, ठीक है। तो वो आप अपने हिसाब से हैंडल करना है, इसे थोड़ा आप करोगे तब सीखोगे अच्छे से। और इसमें बहुत सारी जो इफ़ेक्ट हैं वो आप देखोगे तब सीखते जाओगे। तो दोस्तों यहाँ से देखिए ये मैंने कर दिया इसे, ठीक है, और इसका भी मैं ज़ीरो कर लेता हूँ। इसमें डबल क्लिक करके गाइस सिंपली ओपन हो जाता है ये, ये मैंने ज़ीरो कर लिया। अब देखिए गाइस ये तुरंत बनते ही वो वाला बनना स्टार्ट हो जाएगा, ये बन गया, वो वाला तुरंत बन गया, ठीक है, क्योंकि हमने अपने वॉइस ओवर के हिसाब से किया था। और आप इससे कर सकते हैं। अब गाइस जैसे ये हमारा पूरा रेडी हो जाए तो हमें सिंपली ये शेयर का बटन पे क्लिक करना है, ठीक है। शेयर के बटन पे क्लिक करने के बाद आपको जैसे किसी कंपनी ने हम पे कुछ बनवाया तो उसका एक लोगो ज़रूर होगा, तो यहाँ से वो लोगो ऐड कर लेते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये मैंने कुछ बना रखा है, अगर जैसे मान के चलो यही वो लोगो है तो मैं इसे यहाँ पे लगा दूंगा, तो यहाँ पे उनका ये लोगो बन जाएगा। ये एक तरीके से ऐड सा हो गया, ठीक है ना। और बहुत सारे बढ़िया से अपना कोई इंट्रो बनवाते हैं, बहुत सारी चीज़ें बनवाते हैं यार, तो वो हम अगली वीडियो में और जानेंगे। दोस्तों टाइम भी वीडियो का बहुत हो गया, तो दोस्तों अब ये वीडियो कैसी लगी आपको, और एक बार यार मुझे कमेंट बॉक्स में।